इस तरीके से चटनी है या कुछा जो भी आप लोग वोलते हैं हम लोग कुछा ही बोलते हैं अब दिधिक हैं आम के बनाने के लिए अप पूरा मार्केट में तो आम ऐसे ही मिल जा रहा है इसको हम बनाएगे आज कुच्चा जो सालों भर चलने वाला चत्नी है साल भर रखेए चैना साल आप से उतना साल यह चलेगा आई इसको हम पहले चीले अच्छे से जिने करता है इसे पानी चांव भी धूलेंगे चिल कर इचोटा छेद वाला यह बारा चेड वाला अब च्चोटा ही छेड्वाला से हमेसा कर बार वालाच है करें नहीं इस तब आ दोस्तों इस तरी के से सारा आम को हम घिस लेंगे इसका जो हार्ड वाला बीज है उसको हम निकाल देंगे यह देखिए आये सारी आम को हम घिस लिए अच्छे से यह देखिए मिर्चे हरी मीच तो बड़े आपुत्य है । अंहीं दाज बताते हैं आपको कितना कितना है यह सुधित यह दो पां मेंफ यह का अ हूं पचक्राम यह 15 ग्राम अध्रक है यह लासण यह पचास एंप पचेस ऑठीव अंब सास्मक्राम मिर्च अभी सभीम द्रण के धर सरक है कर लेंगे इसमीय नियों संड ड़ें नेढ़ यादर निकाल कर दें कुछ इस तरीकशन मुझे चाहिए दर दाहाई सा यह दिक इसमी मिर्ची डाल को उसी तरीके से हम दरदा कर लेंगे यह इस तरीके चैनल कि आ तर दर फजाइस पर है कि निकाल कि में रीचना कर दिया है जी त थाली में कुछ ज्यादा ही मुटा हो जाँ रहा है इसको हम दो थाली में कर लेगा पतला सफ हरा पानी सूख जाए दो बरतन में हम रख दियां कुछ इस तरीके से इसका है पानी इस पानी को सुखा ले हम दो तीन घंटा जितने घंटे में पानी सुख जा दूप में अच्छे से रखते हैं आप लो तो तो किस चाह का हम मसाला तियार कर लें चट्मच यह एक चमच भरे दो चमच शॉफ दो चमच शॉफ हो गया कराई कर लिए हैं गरम कराई हो कया तरह आए दोनों चेश को हम डाल देंगे बूजने के लिए कि जब तक अच्छे से इसमें खुस्वू ना चटक ना जाए इसमें चटकना शुरू हो चुका है आवा जा रहा है इसमें खुस्वू शर्षो ले लिए काला वाला वाला यह पीला वाला यह तीनों चीजों को सिरेंगे एक साथ मिक्स करें मिक्स कर देंगे तेल डालेंगे सो ग्राम के अंदाफ से उसमें डालने क्लिए आप तेल कभी घरम करके ही डाले तो आसा हलका गुनगुना हो जाए तभी तो अच्छा चाय चटनी चाय कुच्छा जो भी अच्छा रात पंगुई से टश कर ले देखे तेल गरम हो गया पुरा अब इसको हम बंद कर देंगे देखे दोस्तों सुक गया इतना अभी थोआ थोआ नमी रह गया है इसमें सारा मसाला मेक्स करके हूं अभी अभी इसको हम दो घंटे और धोप में रखेंगे ती मसाला भी हलका पक जाएगा इसके बाद ही हम डब्बे में रखेंगे आए दुनों के एक सथम रख ले मसाला पिश चुके हैं सर्षो मेथी और शौंफ इसको हम डाल देंगे लाल मिर्च डालना नहीं पसंद करते हैं तो और उसमें हरी मिर्च 50 ग्राब और मिला लें इसमें थोड़ी सी हम लाल मिर्च डालें के लिए ये धन्या पाउडर है एक चमच कभी भी आचार में डालना हो आ पाले अजवाइन हैं और कलोंजी है जिस वही हम मंग्रेल बना जाता है सभी चीजों के इससे डेर चमच डाल लिए इसके साथ हम गरम तेल डाल देंगे इसमें इसका नमी है सो और अभी भी नमी हाई है बहुत ज्यादा इसमें अभी दो तीन घंटा दूप में रख आप शीचे के भरतन में रखें हमें सा देखें जड़ा सा तेल डाल दिया है इस तरीक से घुमा देगे पूरा लग गया तेल इसके साथ इसी हम डाल लेंगे अ कि यह देखें दूस्तों कुछ इस तरीके से बनके रेडी हो गया आप लोग भी जरूर बनाएं आप वीडियो पसंद आना है तो लाइक सब्सक्रीब जरूर करें नमस्ते बाइब